अगर मैं आपसे क्वेश्चन करता हूँ तो क्या आप इनका जवाब दे सकते हैं?
इनकी सूचना आप टेलीग्राम पा सकते हैं। तो आपसे
आ, यस, ठीक है, बहुत अच्छा। शिरोमणि शर्मा, करण, प्रतिमा, आनंद पाल, मधुप्रिया, ठीक है, बढ़िया है, सब बढ़िया है। आगे बढ़े, चलिए, क्या आप इनका जवाब दे सकते हैं? यस, हम maths के स्टूडेंट हैं, काफी कुछ मान के चलते हैं। आइए, क्या आप इनका जवाब दे सकते हैं? अगर हाँ तो बोलिए फटाफट कि ये सब आपको आता है। ये तो क्वेश्चन वाला तभी खुला ही नहीं है, जवाब क्या देंगे? ये टॉपिक आज कवर होंगे, ठीक है। कन्वर्जन पढ़ेंगे, कन्वर्जन में पढ़ेंगे, ये जो भी टॉपिक आपको दिख रहे हैं ये सब पढ़ेंगे। क्वेश्चन वाला पेज ये है, क्या आप इनका जवाब जानते हैं? मैं बताऊँगा एक ऐसा तरीका जिसमें आपको याद नहीं करना पड़ेगा। अक्सर आपने देखा होगा हमारी लाइफ में, आपकी भी लाइफ में ऐसा टाइम आता है जब हम किराने की दुकान पे जाते हैं, सब्जी की दुकान पे जाते हैं, है ना? जाते हो कि नहीं कहीं? ऐसा कहीं आया है ना वक्त, अगर दूध नहीं पीते हो भी, छोटे इतने बड़े पिल्ला भर के नहीं हो, बड़े हो गए हो थोड़ा तो गए हो गए, वहाँ पर कुछ वस्तुएँ खरीदते हैं, जैसे चीनी खरीदा ना, तो कुछ लोग बोलते हैं 500 ग्राम चीनी दे दीजिए, कुछ लोग बोलते हैं आधा किलो की चीनी दे दीजिए। दोनों में कोई अंतर होता है? हाँ बताओ। या फिर मान लीजिए अगर कोई ऐसी वस्तु लेने गए जो बहुत महँगी है, मान लीजिए बादाम है, काजू है, कुछ भी है जो सात आठ सौ रुपये किलो है, छः सात रुपये सौ रुपये किलो है, तो उसको अधिकांश लोग एक किलो दो किलो नहीं लेते हैं, है ना, मेवे के रूप में प्रयोग करते हैं जैसे, तो सौ दो सौ ग्राम लेते हैं। तो इनका हिसाब किताब कैसे करेंगे, ये चीज आप तभी कर सकते हैं जब आपको इन सब के बारे में पता हो। जैसे मान लीजिए कि आ, काजू की कीमत साढ़े सात सौ रुपये किलो है, काजू की कीमत साढ़े सात सौ रुपये किलो है, तो ये बताओ कि सौ ग्राम का कितना रुपया लगेगा? कितने लोग कर लेंगे बताओ, कर लोगे? एक बार सोचो अपने मन में, दिल में। मालती देवी, रघुवीर सिंह, कमेंट आ रहा सबका, ये मत सोचना कि नहीं आ रहा है, लाइव है एकदम अच्छी वाली, पेवर वाली। चलो हम्म बढ़िया है, चल भैया। तो तीन kg में होता है तीन हजार ग्राम। कैसे होता है, क्यों होता है, सारा जवाब दूँगा, थोड़ा सब्र रखें। 1.8 kg में कितना ग्राम? देखो बाबू, एक किलो में एक हजार ग्राम, मुझे जहाँ तक लग रहा है इसको एक हजार से हम गुणा करेंगे तो अठारह सौ हो जाएगा, अठारह सौ ग्राम। नौ सौ ग्राम में कितना kg? एक हजार से भाग दे दोगे जीरो पॉइंट नाइन आएगा क्या?
इतना ग्राम में कितना kg? एक हज़ार से भाग दे दोगे चच्चा तो तीन दशमलव चार पाँच आठ आएगा। सही जा रहा है ना एकदम? बताओ काहे शर्मा रहे हो? हाँ कुछ तो बोलो थोड़ा मोड़ा। चलो ठीक है, अब मैं तरीका बता रहा हूँ। ऐसा तरीका इनको याद ना करना पड़े कि वन किलोग्राम में कितना kg कितना ग्राम, इनका जो झाल माल है वो सब क्लियर होता चले। ठीक है, बढ़िया ना एकदम। चलिए अब बात करते हैं, जैसा कि अगर मैंने आपसे पूछा कि ये बताओ भैया, भैया भैया सुन रहा हो ना तुम, ये बताओ कि 4.9 kg इसमें कितना ग्राम होगा, कैसे निकालोगे, कितने लोग निकाल पाओगे? 1.4.9 kg में कितना ग्राम कर लोगे? आइए, नहीं याद है तो कोई बात नहीं, ये बताओ वन kg में कितना ग्राम, कितना ग्राम बोलो फटाफट। नहीं निकाल पाओगे? मैं बताता हूँ, याद करने का तरीका नहीं कहोगे, बहुत झलवा रहे हो। चलो देखो भैया, एक गाना टाइप का ऐसे याद कर लो, मिली सेंटी डेसीग्राम डेका हेक्टो किलोग्राम, दिख रहा है, ऐसे याद कर लो इनको, milli centi deci gram deca hecto kilo, इनको याद कर लीजिए, बस ऐसे गाते रहिए, milli centi deci gram deca hecto kilogram. एक बार लंबाई में बताया था ना, milli centi deci gram deca hecto kilogram. यही वो राशियाँ हैं जिनमें गोलमोल होता है, उल्टा पुल्टा अदल बदल होता है, बाकी और कुछ नया नहीं होता है। यही सात है मेन। हम्म, यही क्या यूनिट है। इनको गिन लीजिए, काउंट कर लीजिए कितने हैं ये, चार पाँच छः सात, इनकी संख्या कितनी है, सात है। अब यहाँ पर आपको सारे सवाल का जवाब चुप्पे से मिल जाएगा। देखो कैसे, आइए क्वेश्चन पे चलते हैं, फटाफट क्वेश्चन पे क्वेश्चन दागते हैं।
चल भैया क्वेश्चन स्टार्ट। पहला है कि वन kg में कितना ग्राम, बताओ वन kg में कितना ग्राम कैसे जानेंगे? सबसे पहले हम बात करेंगे जब नीचे से ऊपर को बढ़ते हैं ऐसी अवस्था में, ध्यान देना, जब नीचे से ऊपर को बढ़ते हैं ऐसी अवस्था में बात करेंगे। हमें बदलना है किलोग्राम यानी kg से ग्राम, इसमें बदलना है। देखो बाबू बहुत ध्यान से देखना, प्यार से देखना। यानी हमें यहाँ kg से किलोग्राम से ग्राम में जाना है, मतलब हमारा एरो इधर को जाएगा ऊपर को। ये लाइन देख रहे हो ना, यहाँ kg है, किलोग्राम है, ये ये ग्राम है आपका। तो kg से हमें क्या करना है, ग्राम में बदलना है, नीचे से ऊपर एरो जा रहा है। ऐसी अवस्था में अगर एरो का चिन्ह ऊपर हो तो यहाँ सबसे पहले वन लिखोगे, बाकी कुछ नहीं, ठीक। अगर एरो का चिन्ह नीचे को है तो वन अपान वन लिखोगे, अगर ये चिन्ह नीचे को होता तो वन अपान वन लिखते, बस इतना अंतर है। बढ़िया है। अब ये बताओ kg कितने नंबर पे है? kg सात नंबर पे है ना भैया, दिख रहा है, चार नंबर पे है ग्राम। तो सात में से चार घटाओ पहले, तीन आया ना, और जितना घटाने पे आया उतना यहाँ शून्य बढ़ा दो, बस बस यही आंसर हो गया, कुछ नहीं करना तुम्हें, याद वाद नहीं करना है। बढ़िया है, आगे बढ़े। चलो कमेंट नहीं देखूँगा, किसी का नहीं देखूँगा, मैं फोन को ये उल्टा करके रख दे रहा हूं। डन। चलो हम्म, कौन सी बीमारी आ रही है इधर से? चलो अगला, वन ग्राम। अब ये बताओ इसमें कितना मिलीग्राम यानी एमजी, कितने लोग बता लोगे? आइए मैं बताता हूं। वन ग्राम में कितना मिलीग्राम? आइए बात करते हैं। ग्राम ये है भैया और मिलीग्राम एमजी ये है बाबू। ये क्या है? एमजी है, ये एमजी मिलीग्राम ये चल जाए यार। ये क्या है? एमजी है, मिलीग्राम। ये एमजी है, ये क्या है? ग्राम है। अब ध्यान देना, हम नीचे से ऊपर को जा रहे हैं फिर भी ध्यान रखना, तो यहाँ पर वन लगाएँगे सबसे पहले। फिर ग्राम फोर नंबर पर है, ये क्या है? फोर नंबर पर है, ये वन नंबर पर है, तो क्या करेंगे? फोर से वन को सब्ट्रैक्ट करेंगे। फोर से वन को सब्ट्रैक्ट करो, तीन आएगा भैया। यहाँ पर हम तीन जीरो लगा देंगे, यानी एक ग्राम में एक हजार मिलीग्राम। कहा भैया सही है ना? हाँ बिल्कुल सही है। जैसे एक मीटर में एक हज़ार मिलीमीटर होता है। बढ़िया है ना? जल्दी बताओ, समझ में आया? यस, सभी एक बार यस या नो बोलो फटाफट। और क्लास को लाइक नहीं कर रहे हो, मज़ा नहीं आ रही, जान लो। भैया निवेदन है, रिक्वेस्ट है आप सभी से, क्लास को लाइक ज़रूर करें, नए साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे बिल्कुल फ्री घर बैठे पढ़ सकें। यस के, ठीक है, कमेंट आ रहा है एस के, वेरी गुड, बहुत अच्छा है एस के। चल भैया एक बार फटाफट सभी देख लो, आगे बढ़े हम। अच्छा एक और बताओ तुम, चलो इसी में लगे हाथ एक और बताओ। ये बताओ कि अगर मैं तुमसे पूछूँ कि वन के जी में कितना एम जी, तब क्या होगा हो? हाँ बताओ, वन के जी में कितना एम जी, वन के जी में कितना एम जी, फटाफट बोलो। चलो ठीक है, अश्वनी बहुत अच्छा, सचिन वेरी गुड, निशा राज अच्छा है। चलो देखो बहुत अच्छा है, आसान है, ठीक है, सुंदर है। भैया देखो kg ये है सात नंबर पे, एमजी यानी मिलीग्राम एक नंबर पे है, तो सात में से एक घटाओ कितना आएगा? सात में से एक घटाओ छह आएगा, है ना? तो हम क्या करेंगे, एरो का निशान ऊपर को ही लगेगा क्योंकि नीचे से ऊपर को जा रहा है, तो यहाँ पर वन लगाओगे और छह जीरो हो गया, पाँच जीरो में एक लाख होता है, दस लाख हो गया ना ये, डन। जिस तरह से एक किलोमीटर में एक हजार मीटर होता है और एक किलोमीटर में एक लाख सेंटीमीटर होता है, और एक किलोमीटर बोल रहा हूं ना मैं, एक किलोमीटर में दस लाख क्या होता है, मिलीमीटर। समझ में आया ना? एक बात बताओ, एमजी में किस वस्तु को तौला जाता है भैया? मिलीग्राम में क्या तौलते हैं? आलू, गोभी, टमाटर, भिंडी, लौकी, क्या तौलते हैं कि कुछ और? मिलीग्राम में क्या तौलते हैं और किलोग्राम में क्या तौलते हैं, दोनों का एक एक उदाहरण बताओ। बताओ ग्राम में किस चीज का वजन करते हैं? अगर हम कहें कि हमारा वजन करना है तो हमारा किस में करेंगे, मिलीग्राम में, ग्राम में या किलोग्राम में, किसमें?
देखो, सुई और तलवार दोनों का काम अलग अलग जगह है और जरूरत के अनुसार प्रयोग किया जाता है। उसी प्रकार से किलोग्राम की जितनी वैल्यू है ना, उतनी ही वैल्यू मिलीग्राम की भी है। जैसे सोना, चांदी, है ना, और मतलब बहुत छोटी मात्रा वाली चीजें, जहर, समझ रहे हो, मतलब दवाई एक प्रकार से। आप देखे होंगे जो दवा के पत्ते आते हैं उनमें लिखा होता है ना, कहते हैं 500 mg की है टैबलेट, 250 mg की है। अगर एक किलो की टैबलेट खा लें तो न रोगी रहेगा ना रोग। क्या समझा आपने? अगर कोई 500 mg का टैबलेट जो खाता है तो उसकी हालत पतली हो जाती है जो छोटे रहते हैं, है ना। सोचो अगर एक कोई पांच किलो का टैबलेट खा ले, पांच kg वाली टैबलेट खा पाएगा? तो mg जो है मिलीग्राम, वो बहुत ही कीमती, बहुत ही तेज, जैसे दवाई वगैरह है, मतलब बहुत छोटी मात्रा के लिए यूज करते हैं, ठीक है। तो कभी kg वाली टैबलेट मत खाना, ग्राम वाली भी मत खाना, mg में ही आती है इसलिए। वैसे तो टैबलेट मुझे तक जहां तक पता है कि mg की ही बनती है। जानवरों के लिए जो भैंस गाय होती हैं उनकी टैबलेट इतनी बड़ी बड़ी होती है, इतनी बड़ी बड़ी मैंने देखा है, वो भी mg में ही होती है। जैसे ये पाँच सौ हजार होता है, शायद ग्राम में होती हो, होगी जो भी, मैं ध्यान नहीं मुझे, लेकिन एक आध ग्राम की होती होगी, है ना, क्योंकि उनकी शरीर बहुत भारी होती है। समझ में आ रही बात है कि नहीं? थोड़ा बहुत चलें आगे बढ़ें, चलिए। और ये डेकाग्राम ये सब तो बहुत कम यूज होता है ना, सुनाई कम पड़ता है। ये बताओ कि एक डेकाग्राम में कितना ग्राम? चलो बताओ, बहुत मोटा मोटा लिख रहा हूं एकदम, बताओ एक डेकाग्राम में कितने ग्राम? आइए मैं बताता हूं, देखिए मगर प्यार से। हम्म, मैं इधर साइड में मिटा देता हूं, क्या क्या मिटाऊं अब इसमें समझना, कलर अलग कर दे रहा हूं अलग अलग चीज के लिए, बाकी सब मिटाया नहीं जा सकता यहां से, मिटाना पॉसिबल नहीं है। देखो भैया डेकाग्राम यहाँ है और ग्राम यहाँ है, ध्यान रखना। ए भैया ये तो दोनों बगले बगल हैं, वो पड़ोसन बन गए। डेकाग्राम और ग्राम इकट्ठे हैं, तो पांच में से चार घटाओगे एक आएगा, क्योंकि इनका चिन्ह ऊपर को ही जाएगा, इसलिए यहां एक लिखोगे और एक आया घटाने पे देख जीरो, यानी दस। सबसे पहला कौन आंसर दिया है? आनंदपाल जी, आप वही आनंदपाल हो कि कोई और? और कहां से हो आप? क्योंकि आनंदपाल हमारे एक बहुत ही अच्छे मित्र हैं, लेकिन कभी-कभी वो धोखेबाज में हो जाते हैं, तो गरिया भी देते हैं उनको हम। वही हो तो बताओ कि दूसरे कौन हो?
चलिए आगे बढ़े, इतना समझ गए सभी। अब ये लेकिन इसमें समय कुछ मजा नहीं आ रही होगी, सोच रहे होगे ये सब कहाँ फालतू की याद करवा रहा है, इसका क्या मतलब है जिंदगी में, है ना? इसका कोई मतलब नहीं है ना, लेकिन लगता है, लगता है इसका काम लगता है। और क्वेश्चन दें दूसरा। देखो यहाँ पे क्वेश्चन देखो, ये बताओ कि फिर अब इसी आधार पर अगर मैं आपसे पूछूँ कि तीन kg में कितना ग्राम, क्वेश्चन बहुत छोटे छोटे हैं, तीन kg में कितना ग्राम, चलो मैं क्वेश्चन करवा देता हूं अब बहुत सारे। हाँ क्वेश्चन बहुत छोटे छोटे हैं। चल भैया आ जाओ, आ जाओ, क्वेश्चन मैं यहां से लेता हूं। चलो चलो फटाफट, अब तुम जान गए हो सब, जो उतना में कर लो पहले। आ, मुझे ये बताओ कि छह हजार ग्राम इसमें कितना kg, बोलो फटाफट, मैं बताते चलूंगा। देखो एक एक मैं करता चलूंगा। देखो बाबू हमें पता है कि चूंकि one K G equal one thousand gram, yes we know, English भी थोड़ा यूज करा करो। So three K G equal three into one thousand equal three thousand gram. लेकिन हो क्या रहा है? कुछ ना ही हो रहा है, सही हो रहा है सब। तीन हजार ग्राम ना। एक चीज और जानते हो कि नहीं तुम? नहीं जानते हो तो जानो ना। देखो इधर, इधर देखा हो सब भाई, वन के जी में वन थाउजेंड ग्राम, इसका उल्टा अगर करेंगे हम वन ग्राम, ए भाई सही लिख रहा हूं ना मैं ये सब? वन ग्राम में क्या होता है? एक बटा एक हजार किलोग्राम होता है, जानते हो कि नहीं इसको? तो छह हजार ग्राम में क्या होगा? छह हजार ग्राम बराबर क्या हो जाएगा? छह हजार बटा एक हजार, यानी छह kg क्या हो जाएगा भैया? छह किलोग्राम बराबर छह हजार बटा एक हजार बराबर हो जाएगा छह kg. बढ़िया है ना? चलें आगे, चलो अगला। अब मैं बहुत सारा इस तरह का क्वेश्चन करवाऊंगा तभी मजा आएगा इसमें।
चल भैया सेवेंटी नाइन के जी में कितना ग्राम बताओ, टाइम ज्यादा हो रहा है क्या? नहीं। सेवेंटी नाइन के जी में कितना ग्राम? जल्दी बोलो, नीचे तो बहुत ज्यादा है, यहाँ तक लिख सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक लिख सकता हूँ नीचे, ओके, यहाँ तक लिख सकता हूँ। इधर कहाँ तक लिख सकता हूँ? इधर तो मैं बहुत लंबा लिख सकता हूँ, यहाँ तक। ये चिन्ह लगाना पड़ेगा मेरे को अब, क्योंकि मैं अब प्रीव्यू नहीं देखूँगा। ओके ठीक है। आकांक्षा वेरी गुड, शिरोमणि शर्मा, किरण भाटी, अ, परमिला यादव, राहुल त्रिपाठी, समझ में आ रहा सभी को? छह के जी बता रहा है कोई, कोई उनहत्तर हजार बता रहा है। ठीक है भैया, एक हजार से गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा? है रुकना, ए इसको नहीं मिटाना रे बाबा, यहीं कहीं था, चलो जाने दो, नीचे ना दिखेगा बता देना। एक हजार से गुणा करोगे तो तीन जीरो लग जाएगा बस, उन्यासी हजार ग्राम, उन्यासी हजार ग्राम, बढ़िया है ना। आ, क्वेश्चन अगला क्या यार, ये वाला फड़ा है का। अब ये तुम लोग सभी कर लोगे। ये बताओ zero point three one K G इसमें कितना ग्राम? देखो इसको बता देता हूँ कैसे। देखिए ये दशमलव में है ना, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। हमें पता है कि वन के जी इक्वल वन थाउजेंड ग्राम, चूंकि सो इसलिए zero point three one K G equal zero point three one into one thousand, इकतीस के बाद तीन जीरो, इकतीस के बाद क्या होगा तीन जीरो, पीछे से दो अंक पर दशमलव लग जाएगा भैया। सही कर रहा हूं क्या मैं? तीन सौ दस ग्राम कहा भाई, तीन सौ दस ग्राम ना, क्यों? यस बोलो सभी फटाफट, यस।
ठीक है फिर, अच्छा है। अ, गौरव जी कमेंट आ रहा है, इकतीस ग्राम कौन बता रहा है, कैसे इकतीस ग्राम होगा? हाँ तुम कहाँ आसमान से गिरे हो? और हाँ एक चीज और समझ लो, जो लोग कंफ्यूजन में जी रहे हैं भैया हो, चाहे तो तुम इसको ऐसा लिखो और चाहे तो तुम ऐसा इसका लिखो, इसका मतलब एक ही होता है, इसके कोई फर्क नहीं पड़ता है, इसका मतलब एक ही होता है, ठीक है, ये दोनों एक है, क्योंकि दशमलव के बाद में अगर कोई संख्या है उसके बाद कोई जीरो है तो उसका कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई इफेक्ट नहीं, कोई मतलब नहीं। तो ये समझते चलो, फटाफट आगे बढ़े, चलना बढ़िया है। चलो देखो आगे देखो, ये बताओ कि 6.3 kg कितना ग्राम, हैंग कर लिया का ही लग रहा है, कितना ग्राम? बहुत आसान है, देखो kg से ग्राम में जाना है, सिंपल सा 1000 से गुणा कर दो बस, तुम 1000 से गुणा कर दो। जैसे मान लो अगर आपके घर वाले ने मंगाया कि भैया 3 किलो चीनी ले आना, तुम कहते हो हम 3000 ग्राम ले आएँगे, तो कोई अंतर हुआ नहीं ना। 3 किलो चीनी की जगह 3000 ग्राम बोल दिया तब भी बात वही हुई। तो 6.3 में क्या करेंगे, 1000 से गुणा करना है। गुणा करने का तरीका सीख लो, यहाँ दशमलव लगा है, हम दशमलव को भूल जाते हैं, मान लो, मान लो कि हम इनको भूल गए, इनको हम मान लो भूल गए एक पल के लिए, है ना, तो 63 से गुणा करेंगे, तीनों जीरो उतार लेंगे, इतना आ जाएगा। लेकिन अब किसी को एक पल से भूल जाने से काम थोड़ी चलता है, याद तो करना ही पड़ता है। तो जब गुणा हो गया तो यहाँ याद कर लो, इनको दशमलव लगा दो, दशमलव एक अंक पर था तो पीछे से यहाँ लग जाएगा, यानी 6300 ग्राम। यानी अपना काम हो गया तो याद कर लो, है ना, समझ में आया? तो किसी को कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन नहीं ना? इसमें मुझे लगता है एक क्लास और देना पड़ेगा, किसमें, इस क्लास में ज्यादा सारा क्लियर नहीं हुआ ना अभी। लिख लो, लिख लो, फिर लिख लो, लिख लो, जल्दी लिखो। 7.8 kg, इसको सबको ग्राम में चेंज करना, ठीक है। यहां लिखो चेंज इनटू ग्राम, ग्राम में बदलिए, हिंदी में करना, कंफ्यूजन में ना रहना।
इन सबको ग्राम में चेंज करना आप लोग आज के लिए होमवर्क है और टाइम ओवर हो चुका है।